अब आप मुझे Unaccdamy भी फॉलो कर सकते हो, जहां पर मैं आपके लिए क्वालिटेटिव कोर्सेज बना रहा हूं जो आपको सीटेट और डीएसएसबी क्लियर करने में आपकी मदद करेगा और अदर टेट एग्जाम के क्रम में भी आपकी मदद करेगा। बस आपको करना क्या है, Unaccdamy लर्निंग ऐप पर दीपक कुमार सर्च मारना है, या फिर मैंने ज्यादा जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट मेरे होम पेज पे भी आ सकते हो। Thank you. हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम pedagogy के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, चैप्टर नंबर टू जो कि इंडिविजुअल डिफरेंस यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताएं मैंने आपको थ्योरेटिकल पोर्शन करवा दिया था। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी है तो रिकमेंड करूंगा पहले वो वाली वीडियोस देख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले Exams के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जिसके लिए मैं आपको ऊपर आई बटन पे, एंड स्क्रीन पे और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां पर भी जाकर आप वीडियो को देख सकते हो। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी information मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का सेकंड चैप्टर व्यक्तिगत विभिन्नताओं से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप पूछे गए हैं अब तक के एग्जाम में। तो पहला क्वेश्चन देखो क्या बोल रखा है, बोल रखा है अपने विद्यार्थियों को समझने के लिए एक शिक्षक में अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो आप किसी स्कूल में किसी कक्षा के क्लास टीचर हो या टीचर हो, उसमें से आप अपने बच्चों को समझने के लिए, आप अपने विद्यार्थियों को समझने के लिए आपके पास क्या जानकारी अच्छी होनी चाहिए। पहला, बाल मनोविज्ञान की बिल्कुल होनी चाहिए, तभी तो आप उसमें विधि लगाकर देख सकते हो बच्चे के अंदर क्या रुचि है, क्या अरुचि है, क्या योग्यता है, क्या अयोग्यता है, तो पहली होनी चाहिए। दूसरी, बच्चे को समझने की प्रवृत्ति, बिल्कुल सही बात है, बच्चों को कैसे प्रकार से सीखते हैं, किस प्रकार से नहीं सीखते, उसको सीखने के आपके अंदर, आपको समझने के अंदर आपकी प्रवृत्ति होनी चाहिए। तीसरी, विषय वस्तु के प्रति विद्यार्थियों के मत की, बिल्कुल सही बात है, जब आप किसी बच्चे को पढ़ा रहे हो किसी क्लास में जाकर, तो उसमें एक बार जरूर बच्चों के मत ले लेने चाहिए कि आपको आज कौन सा चैप्टर पढ़ना है, जिससे क्या होता है बच्चे के अंदर रुचि आ जाती है कि उनके अनुसार उनका चैप्टर पढ़ाया जा रहा है। तो ये तीनों के तीनों बिल्कुल सही है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। इनमें से सभी बिल्कुल सही आंसर था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड, शिक्षण का सत्तावादी स्तर। तो मैंने आपको सत्तावादी और प्रजातांत्रिक दोनों शिक्षण बताए थे क्या होती है। तो शिक्षण के सत्तावादी शिक्षा स्तर किसको कहा जाता है, वो शिक्षक केंद्रित शिक्षा को कहा जाता है। और शिक्षक केंद्रित शिक्षा क्या होती है, तो मैंने थियोरेटिकल पोर्शन में बताया था आपको, जाकर वहां पर देखिए आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड क्या बोल रखा है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है, क्योंकि बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। देखो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जब आप कर रहे होते हो, जब बच्चों को सिखा समझा रहे होते हो, उसमें सब बच्चों पर व्यक्तिगत ध्यान भी देना चाहिए और सामूहिक बच्चों को खेलने के लिए या कोई कार्य करने के लिए अवसर भी देने चाहिए। क्यों? क्योंकि सारे बच्चे अलग-अलग तरीके से सीखते हैं, अलग-अलग तरीके से उनको समझ में आता है, इसलिए उन पर क्या रखना चाहिए, व्यक्तिगत ध्यान रखना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। बच्चों के विकास दर भिन्न होती है, मतलब बच्चे अलग-अलग तरीके से सीखते हैं, कोई देखकर सीखता है, कोई समझकर सीखता है, कोई करके सीखता है। तो क्या होता है, उनके विकास दर अलग होती है, भिन्न होती है और वह भिन्न तरीके से सीखते हैं, मतलब अलग-अलग तरीके से सीखते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ, क्या बोल रखा है फोर्थ में कि एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चा या संयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम डैश के सिद्धांत पर आधारित है। देखो क्या कर रही है वो, या तो बच्चों को उत्तर देने के लिए प्रेरित कर रही है, या समूह पर चर्चा कर रही है, या सहयोग यानी कि एक दूसरे से काम कराने के लिए, एक दूसरे के साथ पार्टिसिपेशन करने के लिए उन्हें क्या कर रही है, प्रोत्साहित कर रही है। तो इस प्रकार का जब भी आपको अधिगम किया जाए तो क्या करा जा रहा है, बच्चों को एक्टिव करा जा रहा है, सक्रिय करा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, सक्रिय भागीदारिता, मतलब उसमें पार्टिसिपेशन लेने के लिए बात करी जा रही है। हर बार क्या कर रही है टीचर, बच्चों को खुद करने के लिए मौका दे रही है, उनको उसमें इंटरलेट करने के लिए मौका दे रही है, उनको पार्टिसिपेशन मौका दे रही है कि वो बच्चा क्या करे, खुद अपने आप आगे बढ़कर उस चीज का उत्तर दे। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ, क्या बोल रखा है, शिक्षार्थी व्यक्तित्व भिन्नता प्रदर्शित करते हैं। अंत शिक्षक को, तो वे बच्चे जो होते हैं वो बच्चे क्या करते हैं आपके, वो व्यक्तिगत भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, मतलब अलग-अलग तरीके से सीखते हैं, अलग-अलग तरीके से समझाते हैं, वो प्रदर्शित करते हैं। तो अंत में यानी कि आखिरी में जो टीचर है उसको क्या करना चाहिए, तो बिल्कुल उसको ऐसे ही प्रकार से आपको पढ़ाना चाहिए, समझाना चाहिए, क्योंकि बच्चा जिस प्रकार से सीख रहा है बच्चे को उसी प्रकार से उसका सिखाना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध करना चाहिए। सीखने के विविध अनुभवों को कहने का तात्पर्य है कि बच्चा जिस प्रकार से सीख रहा हो, जैसे बच्चा कोई देखकर सीखता हो, कोई बच्चा करके सीखता हो, तो बच्चे के अनुसार ही उसमें क्या करना चाहिए, विविध यानी कि अनेक प्रकार के अनुभवों को हेल्प लेकर, मदद लेकर उसको उसी प्रकार से कार्य करवाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, क्या बोल रखा है सिक्स में, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। तो शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन को क्या कहा जाता है, यहाँ पर कहने का देखो क्वेश्चन का समझने का मतलब है कि क्या कह रहा है वो। ओके, देखो शिक्षण से अधिगम पर बल देने के लिए, तो यहाँ पर क्या करा जा रहा है, बाल केंद्रित शिक्षण पद्धति अपनाकर, क्योंकि यहाँ पर क्या करा जा रहा है, शिक्षण से अधिगम पर, यानी कि पहले पढ़ाया जा रहा है और फिर उसके बाद में समझाया भी जा रहा है, मतलब अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन। पहले शिक्षण पर जोर दिया जा रहा था, अब समझाने पर जोर दिया जा रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा, बाल केंद्रित शिक्षा में ऐसा किया जाता है, क्योंकि बाल केंद्रित शिक्षा में मैंने आपको बताया था वो शिक्षण से जाना है, यानी कि रिजल्ट से ज्यादा किस पर जोर दिया जाता है, सीखने सिखाने वाली प्रक्रिया पर जोर दिया जाता है। और यहाँ पर वही बोला जा रहा है कि शिक्षण से अधिगम पर बल दिया जा रहा है, पहले शिक्षण पर दिया जा रहा था, अब अधिगम पर बल दिया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवंथ, क्या बोल रखा है सेवंथ में कि बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है। तो समझने में क्या शिक्षक की सहायता करता है, तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर थर्ड कि शिक्षार्थियों के भीतर अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में। क्यों? क्योंकि देखो विकास के सिद्धांत को आपने समझ लिया बच्चे को, तो आपको ये पता चल गया कि बच्चे की अधिगम शैली किस प्रकार की है, बच्चा से किस प्रकार से सीख सकता है और किस प्रकार से नहीं सीख सकता, तो उस प्रकार से संबोधित करने में आपकी वो मदद करता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन एट, एट में क्या बोल रखा है देखो, इरफान खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग-अलग कर देता है, आप क्या करेंगे? तो देखो प-, इरफान जो है वो बड़ा क्रिएटिव बच्चा है। क्यों? क्योंकि वो जो खिलौना था वो किस प्रकार से काम कर रहा था उसको देखने के लिए क्या करा उसने, तोड़ दिया और उसके अंदर पुर्जों को देखने के लिए कि ये किस प्रकार से कार्य कर रहा था उसको देखने के लिए वो क्या था, क्रिएटिविटी था, उसके अंदर कुछ उत्सुकता थी। तो क्या करना है आपको ऐसे बच्चों के लिए कि उसके जो जिज्ञासा होती है उसको स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसको ऊर्जा को सही दिशा में संचरित करेंगे। मतलब जो तोड़ने की दिशा थी उसकी, अंदर देखने की उसकी जो प्रवृत्ति थी कि अंदर से कैसे कार्य करता है, उसको हम सही जगह पर लेके जाएंगे और सही तरीके से उसको प्रोत्साहन करेंगे, उसकी ऊर्जा को सही दिशा देंगे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर है। काफी बार ये रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, बस चेंज करके इसकी लैंग्वेज को सीटेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ क्या बोल रखा है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देने शिक्षक को लाभ पहुंचाता है। तो पर्यावरण अध्ययन की जो कक्षा है उसमें बच्चों पर व्यक्तिगत अनुभवों पर महत्व देने से शिक्षण को किस प्रकार से लाभ पहुंचाएगा। तो देखो यहाँ पर क्या ध्यान दिया जा रहा है, आपकी ईवीएस की यानी कि साइंस की क्लास है, उसमें बच्चों को क्या किया जा रहा है, एक से एक यानी कि हर बच्चे पर ध्यान दिया जा रहा है, जिससे क्या होगा बच्चे के अंदर कि विषय को बच्चों के अनुभव संसार से जोड़ने और विषम और सीखने को बढ़ावा देने में। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि बच्चों को जब व्यक्तिगत ध्यान दिया जा रहा होगा तो बच्चे के जो अनुभव होंगे, जो संसार से जोड़ने में और उसको सीखने में और अच्छा बढ़ावा देने में उसकी मदद करेगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है, बच्चों पर व्यक्तिगत ध्यान देने से। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे सामान्यतः सीखते हैं। तो यानी कि आपकी एक चाइल्ड सेंटर्ड क्लास है, उसमें बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं, तो मैंने आपको बताया भी था जब बाल केंद्रित बात की जाए तो वहां पर दोनों प्रकार से सीखते हैं बच्चे, व्यक्तिगत रूप से भी सीखते हैं और सामूहिक सीखने के नहीं, सामूहिक रूप से भी सीखने के, दोनों रूप से उनको सीखने के मौके दिए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर है। बिल्कुल ऐसे ही थियोरेटिकल पोर्शन में मैंने आपको बताया था, अगर आपने देखी होगी वीडियो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवंथ, एक शिक्षक सामान्यतः विद्यार्थियों को अलग-अलग कार्य देता है, वह ये विश्वास करता है। देखो बच्चा किसी टीचर क्या जा रहा है, करा जा रहा है कि बच्चों के अंदर है ना अलग-अलग उनको क्या दिया जा रहा है, होमवर्क दिया जा रहा है। जब आप मैं होमवर्क पढ़ाऊंगा, होमवर्क चैप्टर, उस टाइम मैं आपको बताऊंगा भी कि सभी बच्चों को अलग-अलग प्रकार से होमवर्क देना चाहिए उनकी रुचि, योग्यता और अयोग्यता के अनुसार। क्यों? क्योंकि बच्चे में इंडिविजुअल डिफरेंस पाया जाता है, बच्चा कोई किसी चीज़ में अच्छा होता है, कोई किसी चीज़ में अच्छा होता है, इसलिए टीचर क्या जा रहा है उसी के अनुसार उनको होमवर्क दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, विद्यार्थियों में व्यक्तिगत अंतर होते हैं इसलिए उनको अलग-अलग होमवर्क दिया जाता है और यही इनका मेन कारण भी होता है आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ क्या बोल रखा है, बाल केंद्रित शिक्षा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक आधार है। तो देखिए इसमें से बोल रखा है बाल केंद्रित शिक्षा के लिए कौन सा कारक इनमें से आधार है। तो देखने से आपको पता चल गया होगा जो बाल केंद्रित शिक्षा होती है वो किसके अनुसार होती है, वो व्यक्तिगत अंतर के अनुसार होती है, इंडिविजुअल डिफरेंस के अनुसार होती है कि बच्चा किस प्रकार से सीखता है उसी प्रकार से हमें उसे सिखाना होता है, तभी उनको बाल केंद्रित शिक्षा कहते हैं। तो इंडिविजुअल डिफरेंस सही आंसर होगा इसका फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन क्या बोल रखा है, एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है।
तो देखो यहाँ पर मैंने अंडरलाइन करके इसको लिख भी दिया है कि समूह में समुदाय का मतलब क्या होता है, किसी समूह में आया है या समाज से, मतलब किस समूह से आया है उसको पता होना चाहिए, मतलब उसी को हम क्या कहेंगे, समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है। किस प्रकार से समझ सकता है, तो उसकी लैंग्वेज एक्सप्रेशन से समझ सकता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। आपको भी पता है, थोड़ी बहुत लैंग्वेज से ही पता लग जाता है कि बच्चा कौन से समुदाय से है, क्या कौन से सदस्य से है, कौन से समाज से है। तो भाषा से एवं अभिव्यक्ति के आधार पर बच्चों को समझा जा सकता है। इसको मैं एक्सप्लेन करने की मुझे लगता नहीं है क्यों ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने देखा भी होगा जो बंगाली लोग होते हैं वो अधिकतर है ना वी को भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा उनमें ना मदर टंग का प्रॉब्लम हो जाता है, मदर टंग को सीखने में थोड़ी सी उनको उसकी बाधा उत्पन्न होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है, पता चल जाता है कौन से समुदाय से है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 क्या बोल रखा है, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र है। तो बाल केंद्र यानी कि चाइल्ड सेंटर जो pedagogy होती है उसका मेन मतलब क्या होता है, तो उसका मेन मतलब ये होता है कि बच्चों के व्यक्तिगत भिन्नताओं के आधार पर उनको शिक्षा प्रदान करना, जिस प्रकार से उनकी रुचि है, योग्यता है, अयोग्यता, उसी प्रकार से। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, बच्चों के अनुभव, उनके विचार और उनकी सक्रिय यह सहभागिता को प्राथमिकता देना, मतलब जिस प्रकार से बच्चा सीखता है बच्चे को उसी प्रकार से सिखाना बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 क्या बोल रखा है, सीमा हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है जबकि लीना उसे सीखने में ज्यादा समय लेती है। यह विकास डेस्क सिद्धांत को दर्शाता है। ये तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं को दर्शाता है। क्यों? क्योंकि दोनों में अलग-अलग प्रकार की प्रवृत्ति हो सकती है, जिसके कारण क्या हो सकता है, सीमा जल्दी सीख लेती है और लीना उसको देर से सीखती है। तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं, इसको इंडिविजुअल डिफरेंस कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन 16 क्या बोल रखा है, कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती लेकिन विद्यालय में वो काफ़ी बात करती है। यह दर्शाता है, देखो कृतिका जो है वो अपने घर में बात क्यों नहीं कर सकती, दो प्रॉब्लम हो सकती है, या तो जब वो बात करती होंगी तो उसके पेरेंट्स उसको करने नहीं देते होंगे या उसकी बातों को वहाँ पर इतना महत्व नहीं दिया जाता होगा। लेकिन विद्यालय में क्यों करा जा रहा है कि उनको कोई रोकने टोकने वाला नहीं होगा, मतलब वो सही बात करती होंगे, और दूसरा कि उनकी बातों को स्कूल में महत्व दिया जाता होगा, इसलिए वो ज़्यादा बात करती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल सही आंसर होगा कि उसके विचारों को विद्यालय में क्या मिलती है, मान्यता मिलती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर था, जिसके कारण वो विद्यालय में ज्यादा बात करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 17, निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा है जो क्रिएटिविटी का लर्निंग के अंदर यानी कि पोषण करता है? तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ कि प्रत्येक शिक्षार्थियों को अंत प्रतिभाओं को पोषण करने एवं प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। तो वैसे भी मैंने आपको बोला था जो शिक्षक की भूमिका होती है वो किस प्रकार की भूमिका होती है, उसमें सृजनात्मकता, रचनात्मकता या फिर आपका क्रिएटिविटी उत्पन्न करने के लिए उनको नए नए अवसर उपलब्ध कराना होता है टीचर का मेन मोटिव। और यहाँ पर अवसर उपलब्ध कराने वाला एक ही ऑप्शन था, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर है। मैंने आपको जो पॉइंट्स लिखवाए थे उसमें मैंने आपको बोला भी था जहां पर भी आपको ये पॉइंट्स आ जाए तो समझ लीजिएगा वही आपका आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 18, क्या बोल रखा है 18 में आपका कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र है। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र कौन सा है आपका? लिंग भेद, शारीरिक रचना और मानसिक योग्यता, ये तीनों के तीनों आपकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं के अंदर ही कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी है। तो यानी कि टीचर की सबसे मुख्य जिम्मेदारी क्या है? तो सबसे मुख्य जिम्मेदारी ये है कि बच्चा किस प्रकार से सीखता है उसकी बात को समझना और उसी के अनुसार उसको शिक्षा प्रदान करना। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा कि विद्यार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध कराना, क्योंकि टीचर का मेन मोटिव यही होता है कि बच्चों को किस प्रकार से आगे बढ़ाना है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन 20, क्या बोल रखा है कि विद्यालय को किसके लिए व्यक्तिगत विभिन्नताओं को महत्व देना चाहिए? तो किसके लिए व्यक्तिगत विभिन्नताओं को महत्व देना चाहिए? किसी के लिए महत्व नहीं देना चाहिए। सबसे पहले आपका स्टूडेंट है, स्टूडेंट को समझने के लिए, सीखने के लिए योग्य है या अयोग्य है, उसके अनुसार व्यक्तिगत विभिन्नताओं को महत्व देना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फोर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर है कि यह समझने के लिए क्यों शिक्षार्थी सीखने के लिए योग्य है या अयोग्य है। सबसे पहले आपका मोटिव यही होना चाहिए व्यक्तिगत विभिन्नताओं का कि बच्चा किस प्रकार से सीख सकता है और जिस प्रकार से वो सीख सक, जिस प्रकार से वो नहीं सीख सकता उस प्रकार में वो क्यों नहीं सीख सकता, उसकी कमी को ढूंढना और उसको दूर करना। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका इस अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, क्या बोल रखा है 21 में कि शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को महत्व देने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है। तो देखो, एक शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को महत्व देने के लिए विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवाना सकता है उसके बारे में बात करी जा रही है। तो इसमें जब भी देखा जाए उसमें इस प्रकार के आपको अवसर उपलब्ध कराने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल फोर्थ ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका कि बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के लिए अनेक अवसर उपलब्ध कराना, ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। थोड़ा सा ये नीचे मिसप्रिंट हो गया है, कोई बात नहीं, आपको मैं बता देता हूँ। नीचे ये बाल केंद्रित वैसे भी शिक्षा का पहला ऑप्शन लाइन ही पढ़ के समझ में आ जाता है कि बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना ही मेन मोटिव होता है आपके टीचर का, आपके विद्यालय का। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। ओके, तो यही कुछ इंपॉर्टेंट थे आपके इंडिविजुअल डिफरेंस से। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।